Hello student, good afternoon. कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे, आपकी तैयारी बेहतर चल रही होगी। तो स्टूडेंट आपको बता दें कि आज का टॉपिक है विज्ञान के 100 महत्वपूर्ण प्रश्न और पार्ट ये सातवां है। जिन्होंने बाकी सब्जेक्ट से संबंधित पार्ट नहीं देखे तो प्लेलिस्ट में वीडियो सेव रखी है, आप जाके उसको देख लें। और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप लोग पूरा देखा करें, बीच में छोड़ के मत जाएं। ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं बनाते हैं, 12 से 15 मिनट की वीडियो होती है, उसमें आपको पूरी मैराथन क्लास देते हैं। तो स्टूडेंट आपको बता दें कि जो जो टॉपिक कंप्लीट हो गई है उसके मैराथन मैंने सेव रखी है और आपको स्क्रीन पे दिख भी रहा है कि जैसे कि विभिन्न टॉपिक के मैराथन क्लास जो कि 15 से 20 मिनट का है सब कंप्लीट है। आज के पहले प्रश्न कंप्लीट करने से पहले वीडियो को लाइक करें। तो चलिए देख लेते हैं आज के अपने पहले प्रश्न, फ़ारेनहाइट में मानव शरीर का सामान्य ताप कितना होता है? तो सही जवाब हो जाएगा 98.6 फ़ारेनहाइट। नेक्स्ट है कि सेल्सियस में मानव शरीर का ताप सामान्य ताप कितना होता है? तो सही जवाब हो जाएगा 37 अंश सेल्सियस। नेक्स्ट प्रश्न है कैल्विन में मानव शरीर का सामान्य ताप कितना होता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा 310 केल्विन। मैंने तीनों तापक्रम आपको बता दिया है। नेक्स्ट देखते हैं, ब्रह्मांड में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? ब्रह्मांड में सबसे अधिक हाइड्रोजन पाया जाता है। नेक्स्ट है प्रश्न पांचवा, पृथ्वी में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑक्सीजन। याद रखना। प्रश्न छः देखते हैं, वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा गैस पाया जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा नाइट्रोजन, 78%। नेक्स्ट है, सापेक्षता का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आइंस्टाइन। सापेक्षता का सिद्धांत आइंस्टाइन। नेक्स्ट है, तैरने का सिद्धांत की खोज किसने की थी? तैरने का सिद्धांत की खोज आर्किमिडीज ने करी थी। प्रश्न 9 है, थायराइड ग्रंथि की अत्यधिक वृद्धि किसकी कमी के कारण होती है? तो थायराइड की अत्यधिक वृद्धि आयोडीन की कमी से होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, साइटोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? सही जवाब हो जाएगा कोशिका का। साइटोलॉजी में कोशिका का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है, पोमोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा फलों का। याद रखना, पोमोलॉजी में फलों का, पाफा ऐसे याद कर लेना। डेमोग्राफी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा जनसंख्या का। डेमोग्राफी में जनसंख्या का, और भारत में है, विश्व में हम पहले स्थान पे आ गए हैं। तेरहवां है, एथलीट फुट रोग किसके कारण होता है? तो एथलीट फुट रोग कवक के कारण होता है। नेक्स्ट प्रश्न है 14, ब्लड क्या है? ब्लड क्या है? तो ब्लड संयोजी ऊतक है। ब्लड क्या है? संयोजी ऊतक है। याद रखना, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। नेक्स्ट है कि जंतु कोशिका के किस हिस्से को पावर हाउस कहते हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया। नेक्स्ट प्रश्न है स्टूडेंट, प्रश्न है 16, मानव लीवर के में कौन सा विटामिन पहले से मौजूद है? मानव लीवर में कौन सा विटामिन पहले से मौजूद होता है? तो विटामिन ए। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न 17, विकास का सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो सही जवाब हो जाएगा डार्विन। विकास का सिद्धांत डार्विन ने दिया था। प्रश्न है 18, सौर विकिरण किसके द्वारा मापा जाता है? तो सौर विकिरण पायरोमीटर के द्वारा मापा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है स्टूडेंट, वायुदाब मापी यंत्र का क्या नाम है? वायुदाब, वायुदाब मापी यंत्र का नाम है बैरोमीटर। आगे देखते हैं, वाहन द्वारा चली गई दूरी किससे मापते हैं? तो वाहन द्वारा चली गई दूरी ऑडोमीटर से मापते हैं, याद रखना। नेक्स्ट प्रश्न है, एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? एक्सरे का आविष्कार रॉन्टजन ने किया। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न 22, स्कूटर का आविष्कार किसने किया था? तो स्कूटर का आविष्कार किए थे जी ब्रॉडशॉ। स्कूटर का आविष्कार किसने किया था? जी ब्रॉडशॉ। और साइकिल का आविष्कार किसने किया था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा मैक मिलन। साइकिल का आविष्कार मैक मिलन। नेक्स्ट प्रश्न है कि चार्ल्स बैबेज ने किसकी खोज की थी? तो चार्ल्स बैबेज ने कंप्यूटर की खोज की थी, याद रखना। नेक्स्ट प्रश्न है 25 कि टीबी की खोज करने वाले वैज्ञानिक का क्या नाम था? तो बताएं इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? J L Baird. J L Baird ने टीबी की खोज की थी। पादप कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? पादप कोशिका भित्ति सेल्यूलोज की बनी होती है। प्रश्न 27 है, अफीम के किस भाग से मार्फिन की प्राप्ति होती है? तो अफीम के किस भाग से मार्फिन की प्राप्ति होती है? तो फल आवरण से। प्रश्न है 28, किस पेड़ की छाल का उपयोग मसाले के लिए किया जाता है? तो दालचीनी के पेड़ की छाल से मसाले का प्रयोग किया जाता है। प्रश्न 29 है, सबसे छोटा फूल वाला पौधा कौन सा है? तो सबसे छोटा फूल किस पौधे का होता है? बोल्फिया का। प्रश्न 30 है, सबसे बड़ा फूल वाला पौधा कौन सा है? तो सबसे बड़ा फूल कौन सा होता है? रिफ्लेसिया। ठीक, याद रखना, सबसे छोटा बोल्फिया, सबसे बड़ा रिफ्लेसिया। प्रश्न 31 है, किस प्रकार के पौधे सूर्य प्रेमी कहलाते हैं?
ये हेलोफाइट होते हैं, जिससे कि इनका मुख हमेशा जिस साइड सूर्य होता है उसी साइड होता है, जैसे सूर्यमुखी। मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है? तो मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग है त्वचा, स्किन। नेक्स्ट देखते हैं प्रश्न 33 है, एलपीजी में किस गैस के भराव के कारण उसमें लीकेज होने का पता चल जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा इथाइल मरकैप्टन। प्रश्न 34 है, प्रोड्यूसर गैस का सूत्र है। प्रोड्यूसर गैस का सूत्र है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा C O plus N two. Next देखते हैं कि वाटर गैस का सूत्र क्या है। वाटर गैस का सूत्र और प्रोड्यूसर गैस का सूत्र दोनों सेम है, थोड़ा सा बस डिफरेंस है, C O plus H two. अब नेक्स्ट देखते हैं कि आवर्त सारणी का सबसे हल्का तत्व कौन सा है? तो आवर्त सारणी का सबसे हल्का तत्व होता है लिथियम, सबसे हल्का लिथियम। और फिर सबसे भारी तत्व कौन सा होता है? आवर्त सारणी में सबसे भारी तत्व होता है ऑस्मियम। याद रखना। प्रश्न 38 देखते हैं, सबसे कठोर धातु है। सबसे कठोर धातु कौन सा होता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा हीरा। हीरा सबसे कठोर धातु है। प्रश्न उनतालीस देखते हैं, टीकाकरण के जनक कौन माने जाते हैं? या विश्व में सबसे पहले टीके का खोज हुआ था तो वो किसने किया था? एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीके की खोज करी थी। फोटान किसकी मूलभूत इकाई है? फोटान किसकी मूलभूत इकाई है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा प्रकाश वर्ष का। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, प्रश्न इकतालीस है, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई होती है? प्रकाश वर्ष किसकी इकाई होती है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा दूरी की। याद रखना दूरी की इकाई है। नेक्स्ट प्रश्न है, ध्वनि प्रदूषण की इकाई क्या है? ध्वनि प्रदूषण की इकाई या ध्वनि प्रदूषण किसमें मापा जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा डेसिमल में, डेसिबल में। प्रश्न तैंतालीस है, वॉशिंग सोडा का फार्मूला है। वॉशिंग सोडा का क्या फार्मूला है आप इसको बताएं तो इसका सही जवाब हो जाएगा N A C N A two C O three. Sodium bicarbonate का सूत्र क्या है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा N A H C O three. दोनों सेम है, थोड़ा सा डिफरेंस है, याद रखना। सोडियम क्लोराइड का सूत्र क्या है? तो आप बता दें कि सोडियम क्लोराइड का सूत्र क्या होता है। प्रश्न 45 का जवाब होता है कि N A C L sodium chloride का सूत्र है। प्रश्न 46 है, कैल्शियम नाइट्रेट का सूत्र क्या है? तो कैल्शियम नाइट्रेट का सूत्र है N A N O three two. कुछ महत्वपूर्ण सूत्र मैंने बता दिए हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं कि भोजन की ऊर्जा किस इकाई से मापी जाती है? तो भोजन की ऊर्जा की इकाई मापने के लिए कैलोरी का प्रयोग करते हैं। प्रश्न 48 है, टेस्ला किसकी इकाई है? तो टेस्ला किसकी इकाई है? इसका सही जवाब हो जाएगा प्रेरण की। टेस्ला किसकी इकाई है? प्रेरण की। प्रश्न है 49, आर एच फैक्टर किससे संबंधित है? आर एच फैक्टर या आर एच फैक्टर का सबसे पहले खोज किसमें किया गया था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा बंदर में। नेक्स्ट देख लेते हैं कि आर एच फैक्टर की खोज किसने की थी? तो इसका सही जवाब हो जाएगा लैंडस्टीनर और विनर ने।
अब इस प्रकार से स्टूडेंट 50 प्रश्न देख लिए हैं। अब देखते हैं अपने इक्यानवे प्रश्न को। इक्यावनवा प्रश्न है, लेंस की क्षमता का मात्रक है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा डायोप्टर। प्रश्न नाइन्टी फिफ्टी टू देखते हैं, यूरिया में नाइट्रोजन की मात्रा कितनी होती है? तो यूरिया में नाइट्रोजन की मात्रा 46% होती है। प्रश्न तिरपन है, मार्स गैस के रूप में किसे जाना जाता है? मार्स गैस के रूप में किसे जाना जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा मीथेन, याद रखना। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, प्रश्न है 54, बायोगैस का मुख्य घटक क्या है? बायोगैस का मुख्य घटक है मीथेन, इसका सूत्र होता है सी एच फोर। नेक्स्ट प्रश्न है, भोपाल गैस त्रासदी में मुख्य उत्तरदायी गैस कौन सी है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा मिथाइल आइसोसाइनाइड। यह घटना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ चौरासी को। नेक्स्ट है कि किस जीव को किसानों का मित्र कहा जाता है? किस जीव को किसानों का मित्र कहा जाता है? तो इसे केचुआ को कहते हैं। केचुआ के अध्ययन को वर्मी कल्चर कहते हैं। कैडमियम प्रदूषण से कौन सी बीमारी होती है? तो कैडमियम प्रदूषण से इटाई इटाई होता है, ठीक है, याद रखना। नेक्स्ट प्रश्न है कि मरकरी के कारण कौन सा रोग होता है? तो मरकरी के कारण मिनीमाता रोग होता है। इसकी सबसे पहले मरीज कहाँ मिले थे? तो जापान में मिले थे, यह रोग वहीं से आया था। प्रश्न 59 है, बल्ब में कौन सी गैस का प्रयोग होता है? बल्ब में जो लाइट जलती है घर में, उसमें कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? तो उसमें आर्गन का प्रयोग किया जाता है, याद रखना। प्रश्न है 60, बल्ब के तंतु किसके बने होते हैं? जो उसके अंदर पतले से तार तार होते हैं वो किसके बने होते हैं? तो वो टंगस्टन के बने होते हैं, इसीलिए वो पिघलते नहीं हैं। फलों को पकाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? 61 है कि फलों को पकाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा एथिलीन का। 62 है, शुष्क बर्फ क्या है? शुष्क बर्फ क्या है? तो यह कार्बन डाइऑक्साइड का ठोस रूप है। प्रश्न 63 है कि किस चीज़ के बने कपड़े जल्दी सिकुड़ते नहीं हैं? जल्दी सिकुड़ जाते नहीं हैं, ये गलत होगा कि जल्दी नहीं सिकुड़ते हैं, तो पॉलिस्टर के कपड़े जल्दी नहीं सिकुड़ते हैं। ओजोन परत कहाँ पाई जाती है? ओजोन परत कहाँ पाई जाती है? तो यह समताप मंडल में पाई जाती है, जिससे यहाँ पे वायुयान उड़ाने में आसानी होती है। प्रश्न है कि ग्रीन हाउस गैस का मुख्य घटक है, तो बताएं, मुख्य घटक पूछ रहा है, वैसे नहीं तो मीथेन भी हो जाता है, जलवाष्प हो जाता है, और मुख्य घटक में कार्बन डाइऑक्साइड होता है। रात में पेड़ों के नीचे सोना उचित नहीं है, क्योंकि माना जाता है कि रात में पेड़ के नीचे सोने से पेड़ों से कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है। सड़सठ है कि दुनिया में पहला हृदय प्रत्यारोपण किसने किया था? तो दुनिया में सबसे पहला हृदय प्रत्यारोपण किया था क्रिश्चियन बर्नार्ड ने, तो याद रखना। नेक्स्ट है कि पहला मानव हृदय प्रत्यारोपण कहाँ किया गया? तो इसका सही जवाब हो जाएगा साउथ अफ्रीका में। याद रखना, पहला हृदयारोपण कहाँ किया गया था? साउथ अफ्रीका में। रक्त का थक्का ना बनने में कौन सा विटामिन सहायक होता है? आपको कहीं कट गया तो खून बहता रहता है, रुकता नहीं है, तो उसमें कौन सा विटामिन सहायक करता है कि खून रुक जाए? विटामिन के।
विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? तो यह विटामिन डी सूर्य के प्रकाश से प्रकाश मतलब प्राप्त होता है और इसका रासायनिक नाम है कैल्सीफेरॉल। नेक्स्ट है कि दांतों तथा हड्डियों में पाया जाने वाला तत्व है। दांत और हड्डी में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो दांत में कैल्शियम और हड्डियों में फास्फोरस, याद रखना। नेक्स्ट है कि पाओ क्रिस्टेटस किसका वैज्ञानिक नाम है? पाओ क्रिस्टेटस किसका वैज्ञानिक नाम है? तो ये सही जवाब हो जाएगा मोर, पाओ से पिकॉक, ऐसे याद रख लेना। मनुष्य के शरीर में प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? इसका सही जवाब हो जाएगा ऑक्सीजन। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं 74, मनुष्य के शरीर का सबसे बड़ा भाग कौन सा होता है? अब कुछ मनुष्य के बारे में जानकारी ले लेते हैं, तो इसका सही जवाब हो जाएगा प्रमस्तिष्क, जिसे सेरेब्रम कहते हैं। नेक्स्ट है कि मनुष्य के मस्तिष्क का वजन कितना होता है? तो मनुष्य के शरीर का वजन होता है 1300 से 1400 ग्राम, और आंसर में लिखा रहेगा 1350, याद रखना। नेक्स्ट है कि मनुष्य के शरीर में सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी होती है? तो मनुष्य के शरीर में सबसे छोटी ग्रंथि होती है पीयूष ग्रंथि, इसे पिट्यूटरी ग्रंथि भी कहते हैं। नेक्स्ट है कि मनुष्य में कौन सा रक्त रक्त वर्ग सर्वदाता कहलाता है? तो जो सभी को अपना रक्त दे दे उसे कौन सा रक्त कहते हैं? ओ, याद रखना। नेक्स्ट है कि मनुष्य में कौन सा रक्त वर्ग कौन सा रक्त वर्ग सर्वग्राही कहलाता है? मतलब वो सभी के रक्त को ले सकता है, तो उसका सही जवाब हो जाएगा ए, ए बी। मनुष्य के शरीर में टीबिया नामक हड्डी कहाँ पाई जाती है? तो इस टीबिया से टा से टीबिया, टा से टांग, याद रखना। नेक्स्ट प्रश्न है 80, मानव रक्त का पीएच कितना होता है? मानव रक्त का जो शरीर में खून पाया जाता है उसका पीएच कितना होता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा 7.4। नेक्स्ट है कि मनुष्य में रक्तचाप किस ग्रंथि के द्वारा नियंत्रित होता है? तो रक्तचाप नियंत्रित होता है या एड्रेनल ग्रंथि के कारण। मनुष्य के शरीर में सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है और यह कहाँ पाया जाता है, इसको इसको भी बताना कमेंट में। तो इसका सही जवाब हो जाएगा स्टेपीज। मनुष्य के शरीर में सबसे छोटी हड्डी स्टेपीज है। मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है? तो मनुष्य के शरीर में सबसे बड़ी हड्डी होती है फीमर, और यह कहाँ पाया जाता है? जांघ में, याद रखना। प्रश्न है कि बुढ़ापे में कौन सी ग्रंथि लुप्त हो जाती है? देखते हैं तभी इंसान धीरे धीरे बूढ़ा हो जाता है, तो यह ग्रंथि होती है थाइमस ग्रंथि, बुढ़ापे के साथ यह विलुप्त हो जाती है। मनुष्य के रक्त में कौन सा धातु पाया जाता है? मनुष्य के रक्त में कौन सा धातु पाया जाता है? तो यह लोहा होता है, और बहुत ही माइनर में सोना भी पाया जाता है, लेकिन बहुत ही माइनर में। मानव शरीर में क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है? क्रोमोसोम यानी गुणसूत्र की, तो मानव शरीर की में क्रोमोसोम की संख्या होता है छियालीस, जोड़े में पूछे तो तेईस। मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका का क्या नाम है? तो मानव शरीर में सबसे बड़ी कोशिका का नाम है तंत्रिका कोशिका। प्रश्न 89 देखते हैं स्टूडेंट, मनुष्य का सामान्य रक्तचाप कितना होता है? तो मनुष्य का सामान्य रक्तचाप होता है 120 बाई एट्टी एम एम एच जी। याद रखना 120 से 180 होता है। मानव शरीर का रक्त बैंक किसे कहते हैं? मानव शरीर का रक्त बैंक किसे कहते हैं? तो इसे कहते हैं प्लीहा को। याद रखना किसे कहते हैं मानव शरीर का रक्त बैंक, तो इसका सही जवाब हो जाएगा प्लीहा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, मनुष्य के शरीर में सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? तो सबसे छोटी ग्रंथि होती है पीयूष ग्रंथि, याद रखना। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं 92, मानव शरीर में जल की मात्रा कितनी होती है? मानव के शरीर में सबसे अधिक जल होता है और उसका प्रतिशत होता है 80। नेक्स्ट प्रश्न है कि मनुष्य के शरीर में पाचन मुख्यतः कहाँ पर होता है? तो पाचन सबसे अधिक मतलब फाइनली कहाँ पे होता है? छोटी आंत में। मनुष्य के शरीर में पित्त कहाँ प-, कहाँ पाया जाता है या पित्त कहाँ उत्पन्न होता है? तो पित्त होता है यकृत में, पित्त यकृत ऐसे याद कर लेना। नेक्स्ट है इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है? इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा डायबिटीज, जिसे शुगर बोलते हैं आम भाषा में। अब नेक्स्ट है कि मनुष्य के शरीर में इंसुलिन का निर्माण कहाँ पर होता है? तो मनुष्य के शरीर में इंसुलिन का निर्माण होता है अग्नाशय में, याद रखना। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं 97, मनुष्य के शरीर में लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण कहाँ होता है? तो लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण होता है अस्थि मज्जा में। प्रश्न है 98, हम 100 पे पहुंचने वाले हैं स्टूडेंट। चोट लगने पर किस प्रोटीन के कारण रक्त जमता है? तो ये हो जाएगा फाइब्रोजोनेम, फाइब्रोनोजेन, याद रखना। नेक्स्ट है कि भोजन का पाचन मनुष्य के किस अंग से प्रारंभ होता है? तो अभी बताया था कि स्टार्ट तो मुख से हो जाता है, लेकिन फाइनली कहाँ पे पाचन होता है? छोटी आंत में। नेक्स्ट है और लास्ट प्रश्न है, फूल का मादा जननांग क्या कहलाता है? फूल का मादा जननांग क्या कहलाता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा जिम्नोसियम। आज का लास्ट प्रश्न है, फूलों के नर जननांग को क्या कहते हैं? तो बताएं स्टूडेंट, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? तो इसका सही जवाब हो जाएगा एंड्रोसियम। याद रखना 101 प्रश्न हमने कंप्लीट कर लिया है और आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने इन सभी टॉपिकों को नहीं देखा है वो प्लीज़ प्लेलिस्ट में सी वीडियो सेव है, आप उसको जाके ज़रूर देखें। तो स्टूडेंट, और मेरे लिए एक प्यारा सा, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता रहे, एक प्यारा सा कमेंट और एक प्यारा सा लाइक ज़रूर करें। और आपको अगर कोई इंपॉर्टेंट वीडियो चाहिए जिस टॉपिक पे, अगर मैराथन चाहिए तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, तो मैं आपको उस सब्जेक्ट से रिलेटेड मैराथन क्लास ज़रूर दे दूंगा। फिर कल मिलते हैं, आज के लिए जय हिंद, जय भारत, लव you.